नमस्कार दोस्तों, मैं हुकम सिंह अपने YouTube channel target achievers zone में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, अपने इंडियन मेडिवल history की सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करते हैं और आज हम इस सीरीज़ का लेक्चर 4 पढ़ेंगे, जिसमें हम rashtrakutas को डिस्कस करेंगे। जैसा कि आपको पता होगा, हम नॉर्थ इंडियन किंगडम्स को डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें हम पालाज को और प्रतिहाराज को कंप्लीट कर चुके हैं। इसी सीक्वेंस में आज हम इस लेक्चर में rashtrakutas को डिस्कस करेंगे। दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि ये सीरीज आपको पसंद आ रही होगी, आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो रहे होंगे। देखिए, एक चीज़ ध्यान रखिए, ये सीरीज आपके लिए इन सभी एग्जाम्स में बेनिफिशियल है, जैसे कि रेलवे है, एनटीपीसी का exam, banking, DSSB, UPSC, SSC, even कोई भी स्टेट पीसीएस एग्जाम हो, हर किसी में आपके लिए बेनिफिशियल है। तो आप इसका फ़ायदा उठाइए और इसको रेगुलरली फॉलो कीजिए। अगर आपको ये लेक्चर्स, ये सीरीज अच्छी लगती है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले राष्ट्रकूटा एम्परर्स हैं, इनके जो टाइमलाइन है वो आपको पता होना चाहिए कि कब से कब तक इनका शासनकाल चला। तो आपको पता होना चाहिए 753 से लेकर 982 तक इनका डोमिनेंस था। ठीक है, अब आप देख रहे होंगे कि यार दंती दुर्ग, जो कि इस डायनेस्टी का फाउंडर भी था और पहला शासक था, बट इसका शासनकाल तो 735 से ही शुरू है, तो यहाँ 735 से क्यों नहीं है? तो आप ध्यान रखिए कि देखिए, जो rashtrakutas थे ये चालुक्याज ऑफ वातापी, उनके ये फ्यूडेटरीज थे। ठीक है, कहने का मतलब है जिस टाइम पर चालुक्य शासन में थे उनके अंडर ये एक छोटी सी डायनेस्टी के रूप में ये भी रूल कर रहे थे। तो ये तो वेट कर रहे थे कि कब चालुक्याज वीक पड़ेंगे और हम गद्दी पर आएंगे, हम सत्ता में आएंगे। तो 753 के आसपास, 753 में जो इनका एक रूलर आता है कीर्तिवर्मन द्वितीय, ठीक है, उसको ये दंती दुर्ग हरा देता है और इस तरीके से rashtrakuta dynasty की नींव रख देता है। तो हम कह सकते हैं कि जो ये rashtrakutas थे ये चालुक्याज ऑफ वातापी के फ्यूडेटरीज थे। ठीक है, तो कीर्तिवर्मन द्वितीय को ये हराने के बाद ये 753 में ये गद्दी पर, ये मतलब rashtrakuta dynasty की नींव रख देता है दंती दुर्ग। तो पहला शासक और इस डायनेस्टी का फाउंडर कौन था? दंती दुर्ग, ये आपको पता होना चाहिए। अब ये गद्दी पर बैठा, इसने अपनी कैपिटल क्या बनाई? अपनी कैपिटल बनाई मान्यखेत, जिसको मालखेड़ भी बोलते हैं, जो कि मॉडर्न सोलापुर महाराष्ट्र में सिचुएटेड थी। ठीक है, तो आप देख सकते हैं ये थे चालुक्याज ऑफ वातापी, जिनको हरा के ये rashtrakutas गद्दी पर बैठे और इन्होंने अपनी कैपिटल मान्यखेत को बनाया। ठीक है, देखिए, यह होने को तो ये बहुत सारे शासक हुए, बट इनमें कुछ वीक शासक थे बीच में, उनको हम वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है नहीं, उनको हम ज़्यादा डीपली पढ़ेंगे नहीं। ठीक है, हम जो मैंने हाईलाइट, जो मैंने डार्क कर रखे हैं, हम उनको पढ़ेंगे, उन्हीं को मैं थोड़ा आपको माइंड मैप बनवाऊंगा, ठीक है। तो दंतीदुर्ग की कहानी आपने सुनी कि ये सबसे पहला शासक था, इस डायनेस्टी का फाउंडर भी था। कौन सी डायनेस्टी? rashtrakuta dynasty का, ठीक है। और इसने जो राष्ट्रकूटास थे, ये चालुक्य जब वातापी के फ्यूडेटरीज थे, तो कौन से चालुक्यन शासक को ये हरा के गद्दी पर बैठा था दंतीदुर्ग? वो था कीर्तिवर्मन द्वितीय, ठीक है। यहाँ तक की कहानी क्लियर है। आगे देखते हैं कृष्णा प्रथम, ठीक है। कृष्णा प्रथम के शासनकाल की सबसे महत्वपूर्ण घटना है कि इसने जो भी मोनोलिथिक रॉक कट टेम्पल, जो कि कैलाश टेम्पल है एलोरा में, महाराष्ट्र में, वो इसने बनाया था कैलाश टेम्पल। किसने? कृष्णा प्रथम ने। इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखिए, ठीक है। आगे हम ध्रुव की बात करें तो देखिए ध्रुव के शासनकाल में जो सबसे मेजर घटना थी वो ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल जो अपनी पीक पर था वो इसी के समय में था। आपको पता होगा ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल तीन शासकों के बीच में चला था, तीन डायनेस्टीज के बीच में चला था। कौन कौन से? इधर थे प्रतिहाराज, ठीक है, इधर थे पालाज और इधर थे राष्ट्रकूटाज डेक्कन वाले रीजन में, ठीक है। तो ये अपनी अपनी डोमिनेंस ये कन्नौज के ऊपर स्थापित करना चाहते थे। तो देखिए प्रतिहारों की तरफ से था नागभट्ट द्वितीय, जिनके मैं वो बता रहा हूँ, हालांकि ये चलने को तो 200 साल चला था ये स्ट्रगल, बट किसके समय में सबसे पीक पर था वो मैं बता रहा हूँ। पालाज में था धर्मपाल और राष्ट्रकूटाज में ये था ध्रुव, ठीक है। I hope आपको यहाँ तक क्लियर होगा। आगे अगर हम अमोघ वर्ष की बात करते हैं तो देखिए अमोघ वर्ष के दरबार में एक जैन स्कॉलर रहते थे, जैन मॉन्क रहते थे, वो थे जिनसेन, ठीक है। और इन्हीं के इन्फ्लुएंस में आके अमोघ वर्ष ने अपना धर्म चेंज कर लिया था, इसने जैन धर्म में अपने आप को परिवर्तित कर लिया था, ठीक है। आगे अगर हम इंद्र तृतीय की कहानी देखते हैं तो इंद्र तृतीय के समय की सबसे इम्पोर्टेंट घटना ये है कि इसके शासनकाल के समय में जो एक अरबियन रूलर सुलेमान वो आया था, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए। आगे हम कृष्ण तृतीय, ये भी एक इम्पोर्टेंट शासक है। कृष्ण तृतीय की अगर हम बात करते हैं तो देखिए इधर चालुक्य, देखिए दंतीदुर्ग ने एक गलती की थी कि इसने जब ये गद्दी पर बैठा तो चालुक्याज को पूरी तरीके से नष्ट नहीं किया था। तो इधर साइड बाई साइड वो धीरे धीरे पनप रहे थे, कौन? चालुक्याज। और ये कोशिश कर रहे थे कि कब कोई कमजोर शासक आएगा और हम अपना बदला लेंगे और दोबारा से गद्दी पर बैठेंगे। और देखिए आगे ऐसा होगा भी। तो देखिए कृष्णा तृतीय के ऊपर एक बार आक्रमण होता है और यहाँ बैटल ऑफ थाकोलम होता है, किस किस के बीच में? कृष्णा तृतीय और राज आदित्य के बीच में, ठीक है। बट ये कृष्णा तृतीय इसको बुरी तरीके से पराजित कर देता है और इनके जो सोच थी उस पर कहीं ना कहीं अंकुश लगा देता है। आगे फिर ये बात फिर से ये अपने आप को मजबूत करते रहे और अब आगे वेट करते रहे और फाइनली एक राष्ट्रकूटों का कमजोर शासक आता है जिसका चालुक्याज वेट कर रहे थे, वो था कर्क द्वितीय। ठीक है, देखिए इसके ऊपर आक्रमण करता है ये एक चालुक्यन रूलर कौन, तैलप द्वितीय। ठीक है, और फाइनली इस कर्क द्वितीय को हरा देता है और यहाँ दोबारा से चालुक्याज की डोमिनेंस बढ़ जाती है, चालुक्याज पावर में आ जाते हैं। बट इस बार इन्होंने अपनी कैपिटल, देखिए पहले इनकी कैपिटल वातापी थी, राष्ट्रकूटों ने अपनी कैपिटल मान्यखेत बनाई, बट इस बार इन्होंने अपनी कैपिटल वातापी ना बना के या फिर मान्यखेत ना बना के इस बार बनाई इन्होंने कल्याणी। ठीक है, तो इनको जो लेटर चालुक्याज हैं इनको चालुक्याज ऑफ कल्याणी बोला जाता है। हालांकि इधर में ईस्टर्न चालुक्याज ऑफ वेंगी भी थे, हम केवल इधर की बात कर रहे हैं राष्ट्रकूटाज का जिधर इनसे रिलेशन था। तो आप देख सकते हैं, थोड़ा अपना कॉन्सेप्ट बिल्डिंग करिए। देखिए सबसे पहले राष्ट्रकूटाज के डोमिनेंस में आने से पहले यहाँ इस वाले डेक्कन वाले रीजन में किसका शासनकाल था, मैं आपको बता चुका हूँ, चालुक्याज ऑफ वातापी। ठीक है, तो यहाँ राष्ट्रकूटा रूलर दंती दुर्ग इनके ऊपर आक्रमण करता है और यहाँ का जो चालुक्यन रूलर होता है कीर्तिवर्मन द्वितीय, उसको हरा देता है और rashtrakuta dynasty की नींव रख देता है। और इन्होंने अपनी कैपिटल बनाई थी क्या, मान्यखेत। ठीक है, आप देख सकते हैं ये राष्ट्रकूटा के अंडर का मैप है और इनकी कैपिटल थी मान्यखेत। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है, और अब इसी सीक्वेंस में ये राष्ट्रकूटाज अपना शासन आगे बढ़ाते हैं और ये वेट करते हैं, ये चालुक्याज वेट करते हैं कि कब कोई राष्ट्रकूटा कमजोर शासक आएगा और हम दोबारा से अपना बदला लेंगे और अपनी सत्ता वापस लाएंगे। तो होता भी ये है, एक कर्क द्वितीय एक शासक आता है, उसको एक चालुक्यन रूलर तैलप द्वितीय हरा देता है। बट इस बार इन्होंने अपनी कैपिटल वातापी, जो इनकी पिछली कैपिटल थी वो ना रख के, या फिर राष्ट्रकूटों की जो फिलहाल की कैपिटल थी मान्यखेत वो ना रख के इन्होंने अपनी नई कैपिटल बनाई कल्याणी। ठीक है, जो कि कर्नाटक में है, कर्नाटक के बीदर डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है, तो इन्होंने कल्याणी अपनी कैपिटल बनाई। एक चीज़ और समझिए आप, इधर देखिए चालुक्याज को हटा के राष्ट्रकूटाज गद्दी पर बैठे थे और इधर साउथ में पल्लवाज को हटाकर चोलाज गद्दी पर बैठे थे। तो मेन इनके दौरान जो मेन डोमिनेंस था तो डेक्कन वाले रीजन में राष्ट्रकूटाज और साउथ वाले रीजन में चोलाज का डोमिनेंस था और इनके बीच में बराबर लगातार इनकर्जेंस चलती रही थी और इन्होंने इसको सुलझाने के लिए कहीं हद तक तुंगभद्रा रिवर को अपना बॉर्डर स्थापित किया था, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो पल्लवाज को हटा के बैठे चोलाज और चालुक्याज को हटा के बैठे राष्ट्रकूटाज। हालांकि देखिए चोलाज ने तो ये पांड्याज को, चेराज को और पल्लवाज को सबको धीरे धीरे अपने कंट्रोल में ले लिया था, बट वो बाद की बात है। ठीक है, I hope आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। अब आगे शुरू करते हैं। तो देखिए, हम राष्ट्रकूटाज के बारे में पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले आपको इनके बारे में ये पता होना चाहिए कि हमें कौन कौन से सोर्सेज हैं जहाँ से हमें इनके बारे में पता चलता है। ठीक है, तो आप देखिए, सबसे पहले जो एलोरा में इंस्क्रिप्शंस हैं वहाँ पे ये राष्ट्रकूटाज की इंस्क्रिप्शंस मिली हैं, उनसे कहीं पता चलता है ये राष्ट्रकूट, ये एलोरा के इंस्क्रिप्शंस हैं, इनसे हमें राष्ट्रकूटाज का सोर्स पता चलता है। आगे देखिए, सामूगढ़ की इंस्क्रिप्शंस हैं। सामूगढ़ एक जगह है, कहाँ? आगरा के पास में, यूपी में। ठीक है, और देखिए आपको पता होगा कि सामूगढ़ का एक बैटल भी हुआ था दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच में, तो ये उसी बैटल की पिक्चर्स हैं और सामूगढ़ में कुछ इंस्क्रिप्शंस मिली हैं। ठीक है, वहाँ से भी इनका सोर्स हमें पता चलता है। इसके अलावा देखिए, एक राइटर एस अल्टेकर, एक राइटर हैं, उनके द्वारा एक बुक लिखी गई है राष्ट्रकूटा एंड their times. ठीक है, वहाँ से भी इनके बारे में हमें पता चलता है। ठीक है, आगे हम इनका थोड़ा इंट्रोडक्शन जानने की कोशिश करते हैं राष्ट्रकूटों का। देखिए, जिस टाइम पे नॉर्थ इंडिया में पालाज और प्रतिहाराज अपना शासन कर रहे थे, और थोड़ी कॉन्साइजली समझें तो जो प्रतिहाराज हैं वो सेंट्रल इंडिया में और जो पालाज हैं वो ईस्टर्न इंडिया यानी गौड़ वाले, बंगाल के गौड़ वाले रीजन में जिस टाइम पर शासन कर रहे थे, उसी टाइम पे डेक्कन वाले रीजन में राष्ट्रकूटाज अपनी पावर में थे। ठीक है, ये बहुत ही रिमार्केबल डायनेस्टी थी। यहाँ लॉन्ग लाइन ऑफ वॉरियर्स इनके एम्पायर में थे। इसके अलावा देखिए एबल एडमिनिस्ट्रेटर्स इनके एम्पायर में थे। ठीक है, हालांकि देखिए प्रतिहारों के साथ इनकी लगातार राइवलरी चलती रही, जिसकी वजह से दोनों डायनेस्टीज कमज़ोर पड़ी। ठीक है, अरबियन एक ट्रैवलर अल मसूदी जो कि कन्नौज को उन्होंने विजिट किया था, मैंने बताया आपको अल मसूदी किसके शासनकाल में आए थे, आपको पता होना चाहिए इंद्र तृतीय के शासनकाल में आए थे। ठीक है, तो इन्होंने बताया है कि ये जो दोनों रूलिंग डायनेस्टीज हैं कौन कौन सी, प्रतिहाराज और राष्ट्रकूटाज, ये लगातार एनमिटी में रही थी, लगातार इनके बीच में जो शत्रुता है वो बरकरार रही थी। ठीक है, देखिए मैं आपको बता चुका हूं कि जो राष्ट्रकूटाज थे ये वेस्टर्न चालुक्याज ऑफ वेंगी के फ्यूडेटरीज थे। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखिए कि राष्ट्रकूटाज किसके फ्यूडेटरीज थे, ये थे वेस्टर्न चालुक्याज ऑफ वेंगी। आगे हम इनके रूलर्स की बात करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला और सबसे जो इस डायनेस्टी का फाउंडर भी था वो था दंतीदुर्ग। ठीक है, जिसका शासनकाल 735 से 756 एडी तक था। इसने क्या किया, 753 एडी में जो लास्ट चालुक्यन रूलर था राष्ट्रकूटाज के आने से पहले, वो था कीर्तिवर्मन द्वितीय। उसको हरा के ये गद्दी पर बैठा और इसने rashtrakuta dynasty की नींव रखी और अपनी कैपिटल मान्यखेत या मालखेड़ बनाई। I hope आपको यहाँ तक क्लियर है, जो कि मॉडर्न सोलापुर के पास है, यानी कि महाराष्ट्र में। ठीक है, अब जैसे ही ये अपनी डोमिनेशन में आते हैं, इन्होंने अपना जो एक्सटेंशन है वो इतनी जल्दी बढ़ा लिया कि इन्होंने पूरा नॉर्थर्न महाराष्ट्र को अपने कंट्रोल में ले लिया बहुत ही जल्दी। हालांकि देखिए शुरुआत में जिस टाइम पर यह गद्दी पर बैठा था दंती दुर्ग, ये बरार के छोटे से रीजन में ये शासन कर रहा था, बट इसने कीर्तिवर्मन द्वितीय को हराने के बाद, सॉरी पहले इसने विक्रमादित्य को हराया जो कि 733 से 746 एडी तक उसका शासनकाल चला था। जो ये भी एक चालुक्यन रूलर था, पहले इसको हराया इसने, इससे जो नंदीपुरी का गुजरात किंगडम था उसको कैप्चर कर लिया। इसके अलावा मालवा वाले रीजन को, इसके अलावा मध्य प्रदेश और पूरे बरार वाले रीजन पर कब्जा कर लिया। अब 750 एडी में आते आते इसने सेंट्रल और सदर्न गुजरात, इसके अलावा पूरा मध्य प्रदेश और पूरा बरार वाला रीजन अपने कंट्रोल में ले लिया और यहाँ का अपने आप को इसने मास्टर घोषित कर दिया। तो आगे मैं मैप के माध्यम से आपको समझाता हूँ। ये पहले बरार के छोटे से हिस्से में ये सत्ता में था, कौन? दंती दुर्ग। ठीक है, इसने धीरे धीरे अब जैसे ही इसने इस रूलर विक्रमादित्य टू को हराया, इसने पूरे बरार वाले रीजन को और सेंट्रल और सदर्न गुजरात वाले रीजन को, मालवा वाले रीजन को, इस तरीके से पूरे ईस्टर्न मध्य प्रदेश, पूरा बरार वाला रीजन इसने अपने डोमिनेंस में, अपने कंट्रोल में ले लिया और अपने आप को यहाँ का मास्टर घोषित कर दिया। ठीक है, देखिए अपनी पावर मजबूत करने के बाद अब इसने को बहुत सारा हिस्सा अपने कब्जे में ले लिया, तो क्या हुआ, ये इसने अपने आप को बहुत ज़्यादा सुदृढ़ बना लिया, अपने आप को बहुत ज़्यादा शक्तिशाली बना लिया। ठीक है, इसने फिर क्या किया, अपने आप को कंसोलिडेट करने के बाद इसने जो लास्ट चालुक्यन रूलर था, जो मैं आपको बता चुका हूँ, कीर्तिवर्मन द्वितीय, इसको इसने 746 से 753 के बीच में इसका शासनकाल था, 753 एडी में इसको यह हरा देता है। और जो वातापी वाला रीजन मेनली कह सकते हैं हम, जिस एरिया में चालुक्याज का डोमिनेंस था, वो पूरा एरिया इसने अपने कंट्रोल में ले लिया। ठीक है, और आप देखिए अपना पूरा शक्ति, अपनी पावर हाथों में लेने के बाद इसने क्या किया, अपने बहुत सारे टाइटल अडॉप्ट किए, अपने आप को महाराज अधिराज, परमेश्वर, इसके अलावा प्रारंभ भट्टराहा, ये इस तरीके के इसने टाइटल्स अडॉप्ट किए। तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो टाइटल्स हैं ये किसने अडॉप्ट किए और कौन कौन से टाइटल्स हैं। ठीक है, तो आप ध्यान इस तरीके से रख सकते हैं कि इस जो rashtrakuta dynasty का फाउंडर और सबसे पहला शासक था, उसी ने ये टाइटल्स अडॉप्ट किए थे। ठीक है, अब देखिए, अब ये सत्ता में आ गया तो ये क्या करेगा, जो इधर उधर के जो दूसरी डायनेस्टीज हैं उनसे अपने रिलेशन बढ़ाने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो इन्होंने पल्लवा रूलर था नंदीवर्मन द्वितीय, उससे अपने रिलेशन बढ़ाए और अपनी बेटी की शादी उससे कर दी, ठीक है। अब जैसे ही 758 में इसकी दंती दुर्ग की डेथ होती है तो इसका अंकल गद्दी पर बैठता है कृष्णा प्रथम, ठीक है। ये गद्दी पर बैठता है और कृष्णा प्रथम की मैं आपको बता चुका हूँ सबसे इंपॉर्टेंट घटना, इसने जो एलोरा का मोनोलिथिक रॉक का टेम्पल यानी कि जो कैलाशनाथ टेम्पल है वो इसने बनवाया था। तो आप देख सकते हैं ये पूरा जो एरिया है जो कि राष्ट्रकूटाज के अंडर में था और मान्यखेत इनकी कैपिटल थी। यहाँ इस तरीके से राष्ट्रकूटाज यहाँ जो चालुक्य जब वातापी को हरा के यहाँ अपनी गद्दी पर बैठे थे। आगे देखते हैं हम, देखिए कृष्णा प्रथम गद्दी पर बैठ गया जिसका 756 से 775 तक इसका डोमिनेंस रहा। इसने क्या किया, देखिए कोई भी नया शासक आता है वो क्या करता है, वो नया नया एरिया अपने कब्जे में लेने की कोशिश करता है। जो दूसरे जो शासक होते हैं वो आजमाने की कोशिश करते हैं नए शासक को, ठीक है, उसके ऊपर आक्रमण करके या किसी भी तरीके से। तो जो भी नया शासक आएगा वो अपनी सुपरमेसी स्थापित करने की कोशिश करेगा और अपने आप को दिखाने की कोशिश करेगा कि मैं भी एक एबल एडमिनिस्ट्रेटर हूँ, ठीक है। तो वही किया इसने, इसने जो मैं गैंगेज ऑफ मैसूर को इसने हरा दिया, ठीक है। जो इसका एल्डेस्ट सन था गोविंदा द्वितीय, उसने इसको सक्सीड किया 775 एडी में, ठीक है। और इसने क्या किया, इसने भी वो ये ईस्टर्न चालुक्याज ऑफ वेंगी थे उनको हराया था। किसने? गोविंदा द्वितीय ने, ठीक है। बट इसने एक गलती की, क्या गलती की, जो भी इसके एडमिनिस्ट्रेशन का जो भी कामकाज था इसने अपने भाई के हाथों में दे दिया। कौन? ध्रुव के हाथों में, ठीक है। उसने क्या किया, अंततः अपने आप को क्राउन घोषित कर दिया और अपना यानी कि एक रूलर घोषित कर दिया अपने आप को, ठीक है। अब देखिए इस ध्रुव के शासनकाल में क्या हुआ, जो कि 780 से 794 तक इसका शासनकाल चला था। ध्रुव के शासनकाल में जो rashtrakuta empire था वो अपनी पीक पर था, अपनी जेनिथ पर था, ठीक है। इसने वेस्टर्न गंगा किंग को हम्बल करने के बाद इसने दंती वर्मन जो कि एक पल्लवा किंग था उसको हरा दिया था, ठीक है। अब देखिए जो वेंगी का रूलर था, मॉडर्न आंध्र प्रदेश में है ये जगह वेंगी, ठीक है, उसने भी इसकी जो सुजरेनिटी है, इसका जो आधिपत्य है उसको एक्सेप्ट कर लिया था, यानी कि इसको एक रूलर मान लिया था, यानी कि जो ईस्टर्न चालुक्य जो वेंगी थे उन्होंने इसको रूलर मान लिया था, इनकी जो पावर, इनकी शक्ति, इनका जो डोमिनेंस है उसको एक्सेप्ट कर लिया था, ठीक है। अब देखिए साउथ में अपनी हेजमनी स्थापित करने के बाद ध्रुव ने अपनी जो अटेंशन है वो कन्नौज की तरफ बढ़ाई, ठीक है। देखिए वत्सराय वत्सार्या फिर जो कि एक प्रतिहारा किंग था। इसके अलावा एक पाला रूलर जो कि धर्मपाला था, जो कि आपस में एक कंटेंडर्स थे, ठीक है। ये अपने उस रीजन में अपनी जो सत्ता स्थापित करना चाहते थे, अपनी सुपरमेसी स्थापित करना चाहते थे, कहाँ? कन्नौज वाले रीजन में। इनको ध्रुव ने हरा दिया और ये हराने के बाद क्या करता है, ये वापसी आ जाता है और जो जीता हुआ एरिया है वो पालाज को देके आ जाता है। और आपको पता होगा कन्नौज वाले एरिया को अपने कंट्रोल में लेने के बाद धर्मपाल ने एक ग्रांड दरबार भी रखा था, ठीक है, जो कि बहुत सारे वेसल्स ने अटेंड भी किया था। तो इस तरीके से अब देखिए ये कन्नौज वाले रीजन को जीतने के बाद भी ये पालाज को देके आ गया। क्यों? क्योंकि इनका जो मेन इंटरेस्ट था वो गुजरात और मालवा वाले रीजन पर अपना डोमिनेंस बढ़ाने का था। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आप ध्यान रखिए, मैं पिछले लेक्चर में भी आपको बता चुका हूँ, ठीक है। इसने फिर क्या किया, ध्रुव ने अपने जो तीसरा इसका सन था गोविंदा तृतीय, उसको जो अपने साथ यानी कामकाज पर बिठाया, अपने साथ गद्दी पर बिठाया और उसको कुछ सिखाने की कोशिश की। देखिए हालांकि इनकी जो राइट्स थी वो किसकी, rashtrakuta dynasty के जो रूलर्स हैं इनकी, वो कन्नौज तक यानी कि गंगा वैली तक अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाने में कामयाब नहीं रही थी, ठीक है। हालांकि इन्होंने बहुत सारे रिच प्लेंडर्स किए अपने आप की जो गौरव है, जो महिमा है, उसको स्थापित करने के लिए। देखिए राष्ट्रकूटाज का जो मतलब इनकी जो शत्रुता थी, इनके जो इनकर्जन्स थे, इनके जो वैर भाव था, वो लगातार इन डायनेस्टीज के साथ चलता रहा। यानी कि इनकी जो लड़ाइयाँ थी वो eastern Chalukya of Vengi modern Andhra Pradesh में है, इसके अलावा साउथ में कांची के पल्लवाज, इसके अलावा मदुराई के पांड्याज, इनके साथ में इनका लगातार इनकर्जन्स, लगातार इनके जो इंगेजमेंट चलती रही थी, ठीक है। आगे हम गोविंदा तृतीय की हम बात कर रहे हैं, तो देखिए ये प्रोबेबली जो ग्रेटेस्ट राष्ट्रकूटा रूलर्स थे वो थे गोविंदा तृतीय, जो कि 793 से 814 तक, और दूसरा था अमोघ वर्षा जिसका शासनकाल 64 सालों तक चला, 814 से 878 तक। देखिए इन्होंने नागभट्ट ऑफ कन्नौज के खिलाफ सक्सेसफुल एक्सपेडिशन के बाद इन्होंने क्या किया, मालवा को अनेक्स कर लिया, जो कि इनका मेन मकसद भी था। इसके बाद जो गोविंद तृतीय है वो साउथ में चला गया, ठीक है। हमें गोविंदा की एक इंस्क्रिप्शन में ये बताया जाता है कि इसने केरला, पांड्या और जो चोला किंग्स थे और जो पल्लवाज किंग्स थे उनको बिल्कुल भयभीत कर दिया था। कर्नाटक का जो गैंगे रूलर था वो इसकी जो मजबूती थी उससे बहुत ज़्यादा डिससेटिस्फाइड था, ठीक है। और उसने अपने आप को उसको वीडियो में जकड़ लिया था और फाइनली वो मृत्यु को प्राप्त हो गया था। इसके अलावा देखिए एक जो किंग का, उसका लंका का किंग और वहाँ के कुछ मिनिस्टर्स उनको ये बंदी बना के लाए और यहाँ पे कहाँ पे मान्यखेत में जो कि शिवा टेम्पल था उसके सामने as a pillar of victory एक इनको स्थापित कर दिया था। किसका? लॉर्ड ऑफ किंग को, ठीक है। देखिए गोविंद तृतीय, जिसका शासनकाल 794 से 814 तक मैं बता चुका हूँ आपको, ये इसका एक एरा ऑफ सक्सेस माना जाता है, क्योंकि इससे पहले कोई और शासक नहीं हुआ था जिसने इस तरीके से सक्सेसफुल एक्सपेडिशंस की थी और इस तरीके से मतलब विजयी अभियान चलाए थे और वो कामयाब भी रहा था, ठीक है। देखिए इसने जो पल्लवा किंग था दंती का, इसने भी गोविंद तृतीय के सामने अपने आप को सबड्यू कर दिया था, ठीक है। इस तरीके से जो गोविंद तृतीय है वो साउथ का ओवरलॉर्ड बन चुका था, ठीक है। और इसके समय में जो rashtrakuta empire है वो बिल्कुल अपनी टॉप पे था, अपनी ग्लोरी पे था, अपनी जेनिथ पे था। आगे जो शासक आया वो था अमोघ वर्षा। ये भी एक शक्तिशाली रूलर था जिसका लगभग 64 सालों तक इसका शासनकाल चला था, 814 से 878 तक, ठीक है। इसने क्या किया, देखिए बहुत लंबे समय तक इसने 64 साल तक शासन किया। अब इसने जो लड़ाई झगड़े की जो जिंदगी है उसको छोड़ के इसने क्या किया, एक धार्मिक नीति है, एक धार्मिक जिंदगी को अपनाया, ठीक है। हालांकि ये अपने आप में एक बहुत बड़ा आथर था और इसने जो कन्नड़ भाषा में एक बुक लिखी है पोइटिक्स के ऊपर, जो कि पहली कन्नड़ बुक है, वो इसी ने लिखी है, अमोघ वर्ष ने, ठीक है। देखिए ये ग्रेट बिल्डर भी था, इसने जो इनकी कैपिटल थी मान्यखेत उसको इसी ने बनवाया था, ठीक है। हालांकि देखिए <clears throat> लंबा शासनकाल चला है 64 सालों का, तो देखिए एक इतने लंबे समय में इसके शासनकाल में बहुत ज़्यादा रिबेलियंस हुई, बहुत ज़्यादा क्रांतियाँ हुई, बहुत ज़्यादा इनकर्जन्स हुई इसके शासनकाल में। बट इसने बहुत ही ब्रेवली उनको कंटेन किया, रोक के रखा। इसके बाद एक इसका ग्रैंडसन आता है इंद्र तृतीय, वो एक नई शुरुआत करता है। 915 से 927 तक इसका शासनकाल रहता है और इसने एम्पायर को रीएस्टेब्लिश किया, ठीक है। अब देखिए 915 से 927 तक इसका शासनकाल चला है, तो 915 में आते ही इसने क्या किया, इसने महिपाल को, जो कि एक ग्रेट रूलर था पाला डायनेस्टी का, उसको हराया और इसने कन्नौज को ध्वस्त कर दिया, ठीक है। उस समय पे इस समय का इंद्र तृतीय सबसे शक्तिशाली रूलर था। अल मसूदी के हिसाब से जो जिसने उस समय पे कन्नौज को या फिर हम कह सकते हैं rashtrakuta empire को विजिट किया था, तो बलहारा या फिर वल्लभ राजा को सबसे ग्रेटेस्ट रूलर बताया है और जो भी आसपास के रूलर्स हैं उन्होंने इसकी सुजरेनिटी को अपना लिया था। इसके अलावा उसने बताया है कि इनके पास बहुत ही लार्ज आर्मीज थी और अनगिनत हाथी थे। किसके पास? राष्ट्रकूटाज के पास। ये हमें किसने बताया है? अल मसूदी ने। आगे हम कृष्णा तृतीय की बात करते हैं। कृष्णा तृतीय की मैंने इंपॉर्टेंट घटना क्या बताई आपको कि इसने इसके शासनकाल में बैटल ऑफ थाक्कोलम हुआ, किस किस के बीच में? राजादित्य और कृष्णा तृतीय के बीच में। देखिए राजादित्य प्रतंका प्रथम का बेटा ही था, ठीक है। तो हम देखते हैं ये जितने भी ब्रिलियंट रूलर्स हुए rashtrakuta dynasty के, उनमें सबसे लास्ट रूलर था ये, यानी ब्रिलियंट शासकों में सबसे लास्ट था। हालांकि इसके बाद तो 982 तक भी चला था इनका शासनकाल, ठीक है। ये मालवा के परमार्स और ईस्टर्न चालुक्याज ऑफ वेंगी के साथ इंगेज रहा था, ठीक है। हालांकि देखिए जो कि तंजावुर का जो चोला रूलर था, जिसने पल्लवाज ऑफ कांची को सप्लांट करके अपने आप को गद्दी पर बैठाया था, उसके खिलाफ इसने कैंपेन चलाया था, ठीक है। इस तरीके से समझिए आप, ये चोलाज ऑफ तंजावुर के चोलाज ने पल्लवाज ऑफ कांची को हरा के ये गद्दी पर बैठे, इस चोलाज के खिलाफ इसने कैंपेन चलाया था, ठीक है। और इसने जो कृष्णा तृतीय ने जो चोला किंग है उसको हराया था, कौन? प्रतंका प्रथम 949 AD में। यह प्रतंका प्रथम का बेटा ही था मेनली, कौन? राजादित्य, उसको हराया था और इसने जो चोला एम्पायर का नॉर्थन पार्ट था उसको अपने कब्जे में ले लिया था। अब ये जीतने के बाद ये क्या करता है, इंडियन मेनलैंड का जो सदर्न मोस्ट पॉइंट है रामेश्वरम, ये वहाँ जाता है, वहाँ एक टेम्पल बनाता है और वहाँ पे as a pillar of victory ये इस टेम्पल को बनाता है, ठीक है। अब इसकी डेथ के बाद इसके जो प्रतिद्वंदी थे वो इकट्ठे हुए और जो भी इसका सक्सेसर आया उसके खिलाफ ये इकट्ठे होकर सामने आया और उसको हरा दिया, और इस तरीके से rashtrakuta dynasty का एंड हो जाता है, ठीक है। तो यानी कि जो राष्ट्रकूटाज की कैपिटल थी मालखेड़, उसको पूरी तरीके से ध्वस्त कर दिया गया और जला दिया गया 972 में। तो इस तरीके से ये एक एंड था rashtrakuta empire का। और मैं थोड़ा कृष्णा तृतीय के बारे में थोड़ा और बताता हूँ। देखिए कृष्णा तृतीय एक rashtrakuta dynasty का एक ग्रेट रूलर था, ठीक है। इसने चोला किंगडम को इन्वेड किया था, किसके साथ मिलके? अपने ब्रदर इन लॉ यानी अपने साले बटुंगा के साथ मिलके, ठीक है। इसने 943 में कांची और तंजावुर को कैप्चर कर लिया था, ठीक है। और देखिए इनकी जो आर्मीज थी वो टोंडाई मंडलम, ठीक है, जो कि टोंडाई मंडलम के अंदर आरकोट, चेंगलपट्टू और वेल्लोर वाला रीजन आता था, इसको अपने कंट्रोल में ले लिया था इनकी आर्मीज ने। किसके आर्मीज ने? राष्ट्रकूटाज की, कृष्णा तृतीय के अंडर, ठीक है। 949 AD में, जो कि 949 CE में, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि चोलाज आर्मीज यानी कि राजादित्य के अंडर, राजादित्य प्रतंका प्रथम का बेटा था, ठीक है। राजादित्य को हरा देता है in the battle of Thakkolam, ठीक है, जो कि प्रेजेंट डे तमिलनाडु के वेल्लोर डिस्ट्रिक्ट में है, आरकोनम के पास, ये आपको पता होना चाहिए। कृष्णा तृतीय ने रामेश्वरम तक मार्च किया और वहाँ एक मंदिर बनाया as a pillar of victory, ठीक है। तो पूरे डेक्कन वाले रीजन में इसने अपनी सुजरेनिटी, अपने आधिपत्य स्थापित कर दिया था।
अब इनका थोड़ा नेचर जानने की कोशिश करते हैं। तो अगर हम सबसे पहले धार्मिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, इनका रिलीजन देखें, तो ये भगवान शिवा और भगवान विष्णु को मानते थे, जो कि राष्ट्रकूटा रीजन में बहुत ही पॉपुलर थे। ठीक है, देखिए सबसे फेमस रॉक कट टेम्पल जो कि एलोरा में है, कृष्णा प्रथम के द्वारा बनवाया गया था। ठीक है, वो इन्हीं के शासनकाल में बनवाया गया था, कृष्णा प्रथम के शासनकाल में, यानी राष्ट्रकूटाज के अंडर। ठीक है, कुछ देखिए गरुड़ वाहना ऑफ विष्णु और शिवा जो कि एक यौगिक मुद्रा में बैठे हुए हैं, कुछ पिक्चर्स हमें, कुछ सील्स मिलती हैं। ठीक है, इसके अलावा देखिए दंती दुर्ग जो कि हिरण्यगर्भा रिचुअल एट उज्जैनी में परफॉर्म करते हुए पाए गए हैं। कौन? दंती दुर्ग, ये भी इनके शासनकाल की घटना है। ठीक है, इसके अलावा देखिए बहुत सारी तुलादान गिफ्ट्स हैं, जो कि ये क्या होती है, ये तुलादान गिफ्ट क्या होती है, ये एक यानी टेम्पल में जो डीटीज होती है उनके वेट के बराबर उनको गोल्ड दिया जाता है। ठीक है, इसके अलावा देखिए इन्होंने बुद्धिज्म को पैट्रोनाइज किया था। ठीक है, कौन, सॉरी जैनिज्म को, जो लेटर रूलर्स थे अमोघ वर्षा प्रथम, इंदिरा फोर, इंदिरा तृतीय। ठीक है, तो किसने किसको जैनिज्म को इन्होंने फॉलो किया था। जिनसेन के इन्फ्लुएंस में आके मैंने बताया आपको अमोघ वर्ष ने जैन धर्म में अपने आप को बदल लिया था। देखिए बुद्धिज्म बिल्कुल डेक्लाइन हो चुका था, केवल एक ही सेंटर था जहाँ पे बुद्धिज्म आपको देखने को मिलेगा, वो था कान्हेरी। ये आपको पता होना चाहिए। आगे हम अगर लिटरेचर की बात करते हैं, ठीक है, तो राष्ट्रकूटा रूलर्स बहुत ही ग्रेट पैट्रॉन्स थे लर्निंग के। इन्होंने देखिए कन्नड़ और संस्कृत लिटरेचर को बहुत ही ग्रेट प्रोग्रेस की, यानी संस्कृत और लिटरेचर ने बहुत ही ग्रेट प्रोग्रेस की इनके शासनकाल के दौरान। ठीक है, अमोघवर्ष प्रथम खुद एक आथर था, उसने सबसे पहली कन्नड़ बुक लिखी है। ठीक है, कविराज मार्ग। जिनसेन जिसने आदि पुराण लिखी है, जिसको आदि पुराण ऑफ जैन्स, ठीक है, वो जिनसेन ने लिखी है, जो कि एक मॉन्क था किसी अमोघवर्ष के दरबार में। कृष्णा द्वितीय की एक स्पिरिचुअल गाइड है गुणभद्र, जो कि महापुराण ऑफ जैन्स ये कृष्णा द्वितीय ने लिखी है। ठीक है, यहाँ तीन gems of ancient Kannada literature के थे, कौन कौन से? पौन्ना, रन्ना एंड पंपा, ये आपको पता होना चाहिए। तो देखिए पन्ना की कौन सी है? कवि चक्रवर्ती। पंपा की कौन सी है? आदि कवि। और रन्ना की कौन सी है? कवि चक्रवर्ती। ठीक है, तो आपको ये पता होना चाहिए। और पैट्रोनाइज्ड किसके शासनकाल में थे? कृष्णा तृतीय के शासनकाल में थे। ठीक है, आगे अगर हम आर्किटेक्चर की बात करें तो देखिए इनकी स्प्लेंडिड कंट्रीब्यूशन है इंडियन आर्ट में राष्ट्रकूटाज की, ठीक है। आप देख ही सकते हैं कि एलोरा का जो श्राइन है यानी मोनोलिथिक रॉक का टेम्पल है जो कि कृष्णा प्रथम के शासनकाल में बनाया था, वो कितना बेहतरीन एग्जाम्पल है इंडियन आर्ट का। इसके अलावा कुछ एलिफेंटा केव्स हैं, वहाँ पे कुछ फेमस श्राइन्स लोकेटेड है प्रेजेंट डे महाराष्ट्र में, ठीक है। एलोरा केव्स कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स का मतलब है वहाँ इस कॉम्प्लेक्स के अंदर बहुत सारी केव्स हैं जिनमें देखिए बुद्धिस्ट, हिंदू और जैन मॉन्यूमेंट्स आपको मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा अमोघवर्ष प्रथम जो कि एक जिसने जैनिज्म को अपना लिया था, ठीक है, और 5 जैन केव्स टेम्पल्स बनवाए थे एलोरा में जो कि उसी के पीरियड के हैं। तो आप देखते हैं बहुत ज़्यादा स्ट्राइकिंग स्ट्रक्चर है एलोरा पे, वो है मोनोलिथिक कैलाशनाथ टेम्पल जो कि कृष्णा प्रथम के द्वारा बनवाया गया था। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत नज़ारा है। मोनोलिथिक का मतलब है एक ही रॉक को काट के ये टेम्पल बनाया गया है। तो ये है वो कैलाशनाथ टेम्पल, ठीक है, यानी कि ये सिंगल रॉक कट को काट के बनाया गया है 8वीं सदी में कृष्णा प्रथम के दौरान। ये बिल्कुल जो कर्नाटक के पट्टाडक्कल में लोकेश्वर टेम्पल है जो कि एक चालुक्य किंग विक्रमादित्य II के द्वारा बनाया गया था पल्लवाज के ऊपर अपनी विक्ट्री के कॉमेमोरेशन में, ठीक है। तो ये है वो लोकेश्वर टेम्पल, कहीं ना कहीं उसी से ये मिलता जुलता है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए लोकेश्वर टेम्पल किसने बनाया था, ये विक्रमादित्य II, यानी कि जो चालुक्यन रूलर था उससे जो आपका जिसको इसने दंती दुर्ग ने हराया था, वो ये विक्रमादित्य II, उसने ये इसको बनाया था पल्लवाज के ऊपर अपनी विक्ट्री के कॉमेमोरेशन में, ठीक है। देखिए कुछ स्कल्पचर्ड है, स्कल्पचर्स कौन कौन सी, कुछ मूर्तियाँ कौन कौन सी, देखिए 10 अवतार भैरव, इसके अलावा रावण जो कि माउंट कैलाश को उठाए हुए दिखाए गए हैं, ठीक है। मैं आगे आपको मैं पिक्चर में दिखाऊंगा। इसके अलावा शिव और विष्णु भगवान डांसिंग मुद्रा में दिखाए गए हैं, लक्ष्मी जी म्यूजिक सुनते हुए दिखाए गए हैं। ये कुछ बेस्ट स्पेसिमेंट्स हैं स्कल्पचर्स के इस टेम्पल के अंदर, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये डांसिंग मुद्रा में है भगवान शिवा और विष्णु जी, ये रावण ये इस कैलाश टेम्पल को उठाए हुए हैं, ठीक है। और ये आपकी एलिफेंटा केव्स हैं और ये आपकी एलोरा केव्स हैं, ठीक है। तो मेन श्राइन जो एलिफेंटा का है, आर्टिस्टिकली अगर हम देखें तो ये एलोरा से कहीं ज़्यादा सुपीरियर है, ठीक है। आर्टिस्टिकली बहुत ज़्यादा सुपीरियर है एलिफेंटा केव्स, ठीक है, as compare to the Ellora caves, ठीक है। तो ये ज़्यादा सुपीरियर है एलिफेंटा।
ठीक है। इसके अलावा देखिए जो नटराजा और सदाशिव की जो स्कल्पचर्स हैं, जो मूर्तियां हैं, वो कहीं बेहतर हैं as compare to the Ellora sculptures. किसके क्षेत्र में? ब्यूटी और क्राफ्ट्समैनशिप के क्षेत्र में, ठीक है। इसके अलावा देखिए अर्धनारीश्वर एंड महेश मूर्ति, ये कुछ अदर फेमस मूर्तियां हैं, अदर फेमस स्कल्पचर्स हैं, ठीक है। ये यहाँ three faced bust of the Lord Shiva, जो कि 25 फीट लंबा, जो कि one of the finest pieces है स्कल्पचर्स का इंडिया में, ठीक है। और देखिए जो यहाँ पेंटिंग्स देखी गई हैं वो देखिए जो कैलाश टेम्पल है उसके पोर्च यानी कि जो बरामदा होता है वहाँ पे देखी गई हैं। इसके अलावा जो एलोरा में महेश मूर्ति श्राइन है वहाँ कुछ सीलिंग्स में यानी छत के ऊपर कुछ पेंटिंग्स देखी गई हैं, ठीक है। तो यानी कि जो आपका कैलाश टेम्पल है वहाँ पोर्च में यानी बरामदे में पेंटिंग्स देखी गई हैं, और जो आपका महेश मूर्ति श्राइन है एलोरा में वहाँ सीलिंग्स में यानी छत के ऊपर कुछ पेंटिंग्स देखी गई हैं। तो इस तरीके से दोस्तों ये लेक्चर कंप्लीट होता है। मैं आशा करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा, आपको अच्छा लगा होगा, आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हुए होंगे। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा है तो आप मेरे YouTube channel target achievers zone को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आपको कुछ और चाहिए तो भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं without any hesitation. Thank you so much, have a great day.